ये समाज में नकारात्मक्ताएँ जो दिख रही हैं, समाज में ये जो अराजकताएँ दिख रही हैं, समाज में जो ये पाप कर्म होते हुए दिख रहे हैं ना, या फिर तनिक तनिक सी बातों में झूठ का सहारा लिया जा रहा है, सत्य को परित्यजित करके न्याय को छोड़कर अधर्म का सहारा लेकर ईमानदारी को विस्मृत करके मानवता से बहुत दूर जाकर अमानवीयता से ओतप्रोत हो जाने की जो स्थितियाँ हैं, क्षण प्रतिक्षण अशांति में व्याप्त होकर अहिंसा से मुँह मोड़कर हिंसा में संलिप्त हो जाने की गतिविधियाँ। अंतर्मन में दंभ को पालकर अन्य लोगों से ईर्ष्या की भावनाएँ, द्वेष की भावनाएँ, अहंकार के वशीभूत होकर अपने जीवन को चलाने की गतिविधियाँ भौतिकता के चकाचौंध के वशीभूत होकर हर क्षण वास्तविकताओं से मुँह मोड़कर उनसे दूर रहने की आदतें, ये सब सामान्य नहीं है। ये परिस्थितियाँ सामान्य नहीं कही जा सकती, नहीं ही है। ये सब असामान्य है। ये नकारात्मकताओं से ओतप्रोत हमारा जीवन, समाज का ये ढांचा, समाज की ये रूपरेखाएँ सब व्यथित कर देने वाले हैं, बेचैन और व्याकुल कर देने वाले हैं। यदि इसी कड़ी में ये बात की जाए तो गलत नहीं होगा कि इस प्रकार अपने जीवन को छिन्न भिन्न कर देने के लिए ही या कर लेने के लिए ही मानव जीवन तो नहीं मिला था। मनुष्य जीवन ऐसे ही गंवा देने के लिए ही तो नहीं मिला था। मनुष्य जन्म पाने के बड़े ही उद्देश्य बुने गए होंगे, बहुत सारी अभिलाषाएँ तैयार की गई होंगी, पर यह क्या वास्तविक रूप में जो नहीं होना चाहिए था वही समाज में दूर से दिख रहे हैं। वे गतिविधियाँ होती दिख रही हैं। सही शब्दों में यदि पूछा जाए, सही शब्दों में यदि सोचा जाए और विचार किया जाए तो हम यही कह सकते हैं, यही मान सकते हैं, यही समझ भी सकते हैं कि यही हमारे समाज के, बल्कि मानव सभ्यता के बहुत बड़े बड़े से घाव हैं। मानवता के ये बड़े बड़े से घाव मानवता को कमज़ोर कर रहे हैं। मानव सभ्यता की जीने की रूपरेखाओं को कमज़ोर कर रहे हैं। मानव सभ्यता की, मानवता की आयु को कम कर रहे हैं। यदि मानवता की आयु कमज़ोर हो गई, कम हो गई, तो फिर इस मानव सभ्यता का क्या होगा, कहना बहुत मुश्किल है। मानव सभ्यता के ऊपर तो, मानवता के ऊपर तो सब कुछ निर्धारित किया गया है। मानव इस सृष्टि का सबसे बुद्धिमान जीव है। मानव के ऊपर अपने जीवन के साथ अन्य जीवों की भी ज़िम्मेदारी है। पशु पक्षियों के, कीड़े मकोड़ों के, पादप जगत के सभी जीवों की, अपने पर्यावरण की, अपने वातावरण की, सभी की ही ज़िम्मेदारी मनुष्य को निभानी है। इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी प्रकृति ने दी है।
और इस प्रकार से छोटी छोटी बातों में हम खुद को नकारात्मकताओं में उलझा लेंगे, नकारात्मकताओं से ओतप्रोत कर लेंगे तो इन जिम्मेदारियों का निर्वहन कौन करेगा? यदि इसी प्रकार से ही हम अपनी ही मानव सभ्यता को इस प्रकार से दुनिया भर के पाप कर्मों से पहले से उल्लेखित की हुई जो नकारात्मकताएँ हैं, जिनके बारे में मैंने अभी पहले बात की, अगर इन्हीं को उभारा गया, इन्हीं को बढ़ाया गया, इन्हीं का प्रचार प्रसार किया गया, तब तो मानव सभ्यता के भविष्य के बारे में बड़ी चिंता हो रही है और होनी भी चाहिए। यदि यह चिंता हो रही है तो ये अच्छी बात है, होनी शुरू हो गई है तो शायद इसे संजोने की, संभालने की, संतुलित और समन्वित करने की संभवतः कोशिश भी होने लगे। यदि कोशिश होने लगेगी तो सफलता भी मिलेगी।